जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है अय्यूब की पुस्तक, उसका चौदहवां अध्याय और उसका सातवां और नवां वचन। वचन कहता है, वृक्ष के लिए तो आशा रहती है कि जब वो काट डाला जाए तो फिर पनपेगा और उसकी कोपलें निकलती रहेंगी। नवां वचन, फिर भी वर्षा की गंध पाकर वो पनप उठेगा और पौधे के समान कोपलें निकालेगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा पवित्र सामर्थी वचन अद्भुत है, तेरा ज्ञान अद्भुत है परमेश्वर, तेरा भय अद्भुत है। दोस्तों, वचन क्या कहता है? वचन कहता है कि जब किसी वृक्ष को काटा जाता है तो आप जब उसे देखते हैं तो आपके मन में नकारात्मक सोच नहीं आती है, क्योंकि आप जानते हैं वो जिस भूमि के साथ जुड़ा है वो फिर पनपेगा। क्यों? क्यों पनपेगा? क्योंकि वो भूमि के साथ जुड़ा है और भूमि आशीषित है। भूमि को उपज की शक्ति, उपज का आशीष परमेश्वर ने दिया है। इसलिए Bible कहती है कि अगर हम परमेश्वर के संग जुड़े रहेंगे जो आशीषित है, जिसमें सुख देने की, कृपा करने की, सामर्थ्य देने की, जीवन देने की शक्ति है, ज्योति देने की शक्ति है, अगर हम उस पिता के साथ जुड़े रहेंगे तो कोई भी दुख, कोई भी मुसीबत हमें निराश नहीं कर सकती है, हमारे जीवन को ख़त्म नहीं कर सकती है, क्योंकि परमेश्वर के साथ जुड़े हैं। इसलिए Bible में यूहन्ना पंद्रह का सात और आठ क्या कहता है कि यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरे वचन तुम में बने रहे तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे पिता की महिमा इसी से होती है कि तुम बहुत फल लाओ, तभी तो तुम मेरे चेले हो। सुना दोस्तों आपने? अगर हम परमेश्वर के साथ जुड़े रहेंगे, उसके वचन हमारे अंदर रहेंगे और वो वचन हमारे अंदर काम करेंगे, क्योंकि उन वचनों में उन वचनों में फसल लाने की शक्ति है, उन वचनों में जीवन है, उन वचनों में जीवित है, उस ज्योति है। इसलिए अगर हम परमेश्वर के वचनों को अपने अंदर रखेंगे तो परमेश्वर का फल, वो फल वचन लाएगा ही लाएगा, क्योंकि उस वचन में जीवन है। उस वचन को अगर हम अपने जीवन में बोएंगे, अपने अंदर बोएंगे तो फसल आएगी। ये निश्चिंत रहिए आप, ये क्योंकि उस वचन का गुण है, उस वचन में वो शक्ति है, वो वचन अपनी शक्ति दिखाएगा अगर आप उसको अपने अंदर लेंगे। और इसीलिए वो कहता है कि मेरे पिता की महिमा इसी से होती है कि तुम फल लाओ। देखिए, परमेश्वर ने आपको चुना है फल लाने के लिए। परमेश्वर ने आपको दुख उठाने के लिए, मुसीबत उठाने के लिए नहीं चुना है। लेकिन जब संसार में मुसीबत आती है, शैतान हमारे जीवन में मुसीबत लेके आता है, परीक्षा लेके आता है, तो हमें परमेश्वर को महिमा देते हुए उस परीक्षा से निकलना है।
हमें उन वचनों के सामने, हम हमें उन वचनों के, के साथ, उन वचनों के द्वारा अपने जीवन को चलाना है। और जब वचन के द्वारा हम अपने जीवन को चलाएंगे तो कोई भी संघर्ष, कोई भी कोई भी समस्या, कोई भी संकट हमारे जीवन में टिक नहीं सकता, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित है और परमेश्वर के वचनों में वो विजय है जो कि हर संकट से उभार सके आपको। इसलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। वो परमेश्वर जो कि हमारे साथ है, वो परमेश्वर जिसमें गुण है कि वो आपको सुख देता है, आपको आशीष देता है, आपको पन पाएगा, आपके जीवन में फसल लेकर आएगा। बस आपको उसके साथ जुड़े रहने की ज़रूरत है। जिस तरह वृक्ष ज़मीन के साथ जुड़ा है तो फल लाएगा, चाहे उसे काट दे, चाहे वो शैतान पूरी तरीके से काट दे वृक्ष को, लेकिन पर लेकिन फिर भी उस वृक्ष में फल आएगा, वो वृक्ष फिर पनपेगा, उसमें फिर कोपलें निकलेंगी, उसमें फिर पत्ते निकलेंगे। हालेलुया। उसमें फिर जीवन आएगा, क्योंकि वो जीवन के साथ जुड़ा है। दोस्तों, हम जीवन के साथ जुड़े हैं, हम आनंद काल के जीवन, हम उस परमेश्वर के साथ जुड़े हैं जो दुनिया को जीवन देता है। वो परमेश्वर हमारे साथ है। हमें बस उसके संग जुड़े रहने की ज़रूरत है और उसके साथ चलने की ज़रूरत है। और हमें सोचने की ज़रूरत नहीं है, हमें कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि परमेश्वर का आशीष हमारे साथ है, क्योंकि हम उसके साथ जुड़े हुए हैं और हमारे जीवन में फल निश्चित है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। आज का दिन पवित्र है, तेरा नाम पवित्र है परमेश्वर। इस सुबह के दिन परमेश्वर हम बस ये ध्यान दें कि हम तुझसे जुड़े रहें, ताकि हम अपने जीवन में फल पाते रहें, आशीष पाते रहें, सुगंध पाते रहें, तेरी खुशबू पाते रहें और जीवन पाते रहें, ज्योति पाते रहें। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से मांगते हैं, सुनने वालों के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन।